Welcome back to my YouTube channel mix like a master और आज आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूँ कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स कि कैसे आप अपनी वोकल्स को प्रोफेशनल वे में अपने घर पे रिकॉर्ड कर सकते हो। तो सबसे पहले जो आपका रूम है वो अकूस्टिकली ट्रीटेड होना बहुत ज़रूरी है। अगर आपका रूम ट्रीटेड नहीं है तो आपको रिफ्लेक्शंस आएंगी और आपकी वो रिकॉर्डिंग को डिस्टर्ब करेंगी। चाहे आपके पास बहुत महंगा माइक है, लेकिन अगर आपका रूम ट्रीटेड नहीं है तो वो किसी काम का नहीं है। तो उसके बाद जो आपके रूम का फ़ैन है उसे बंद रखो। सभी बंद ही रखते हैं, ये तो बहुत नॉर्मल सी बात है, लेकिन फिर भी बताना हमारा फ़र्ज़ है। उसके बाद जो आपका एसी है उसे भी बंद रखो। आजकल जो एसी आ रहे हैं वो उतनी ज़्यादा नॉइज़ क्रिएट नहीं करते। जो पुराने एसी थे वो काफ़ी नॉइज़ क्रिएट करते थे, तो वो आप देखो कि आपका एसी आपकी रिकॉर्डिंग्स को डिस्टर्ब ना करे। अगर कर रहा है तो उसे बंद रखो। और अगर आप चाहते हो कि आपकी वोकल प्रोफेशनल साउंड करे तो उसका रियाज़ ज़रूर करो, प्रैक्टिस करो। ऐसे नहीं कि आज सोचा और कल रिकॉर्डिंग कर ली, उसको थोड़ा टाइम दो, रियाज़ करो, तो आपकी वोकल की जो आउटपुट है वो फॉर श्योर बेटर आएगी। तो एक बहुत ही कॉमन मिस्टेक बिगिनर्स करते हैं वो है लीकेज। वो इतना ज़्यादा ध्यान नहीं देते, लेकिन अगर आपके हेडफोन्स की जो साउंड है वो रिकॉर्ड हो गई माइक में तो वापस जाने का कोई तरीका नहीं है। आपकी वोकल एक बार हो गई लेकिन लीकेज उसमें है और वो mixing में आपको डिस्टर्ब करेगी और उसको किसी भी तरीके से काटा नहीं जा सकता। सो बेटर है कि आप पहले से ही उसका लेवल उतना रखो कि वो फिर से माइक में जाके रिकॉर्ड ना हो। तो अगर आप अपने घर पे वोकल्स रिकॉर्ड कर रहे हो तो आपके पास एक कंडेंसर माइक्रोफोन होना बहुत ज़रूरी है। और अगर आपके पास एक कंडेंसर माइक्रोफोन है तो आप एक Pop Filter ज़रूर यूज़ करें, क्योंकि जो हमारा Pop Filter है वो प फ ऐसी जो साउंड्स हैं उनको कंट्रोल करता है, माइक तक नहीं पहुंचने देता, क्योंकि जो हमारा कंडेंसर माइक्रोफोन है वो काफ़ी सेंसिटिव है, वो ऐसी आवाज़ों को बहुत जल्दी रिकॉर्ड करता है और mixing में आप इसको ठीक नहीं कर सकते, तो आप एक Pop Filter ज़रूर यूज़ करो। अगर आपने एक कंडेंसर माइक्रोफोन ख़रीदा है और उसके साथ आपको शॉक माउंट नहीं मिला तो आप शॉक माउंट ज़रूर बाय करो अलग से, क्योंकि उसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। आपके पैरों की वॉइस, आप हिल रहे हो इधर उधर तो वो स्टैंड से होकर माइक तक जाएगी, आपकी वायर हिल रही है, आपके हेडफोन की वायर स्टैंड के साथ टच हो रही है और वो भी माइक में जाएगी टच होके। सो बेटर कि आप एक शॉक माउंट ज़रूर बाय करो, क्योंकि यहाँ इलास्टिक है और ये कोई भी साउंड माइक तक जाने नहीं देती। काफ़ी बार ऐसा भी होता है कि हमारा हाथ टच हो गया Pop Filter के साथ, स्टैंड के साथ, तो काफ़ी चीज़ें हैं जो शॉक माउंट माइक तक नहीं पहुंचने देता।
तो काफ़ी बिगिनर्स मुझे पूछते हैं कि कितना डिस्टेंस हमें माइक से रखना चाहिए, कितना पास जाके गाना चाहिए या कितना दूर जाके गाना चाहिए। ये डिपेंड करता है कि आपके गाने का स्केल कौन सा है। अगर आपके गाने का स्केल काफ़ी ऊंचा है और आप पास जाके गाओगे तो आपका जो रिकॉर्डिंग है वो डिस्टॉर्ट कर जाएगी, और अगर आप बहुत दूर जाके गाओगे तो गेन काफ़ी कम होगा, वोकल में फुलनेस आपको नहीं आएगी। तो ये आपको एक्सपीरियंस के साथ ही आएगा कि कितनी दूर जाके हमें गाना चाहिए या कितनी पास आके हमें गाना चाहिए। तो जितना पास आते जाओगे उतनी ज़्यादा आपकी आवाज़ में बेस आएगी, तो उसके साथ एक बूमीनेस भी आएगी जो अच्छी नहीं लगती। सो ये डिपेंड करता है कि आपके गाने का स्केल क्या है, कौन सी पिच है और सिंगल के गले का थ्रो कैसा है और आपने गेन कितना सेट किया है, ये आपको टाइम के साथ पता चलेगा। तो छोटी सी टिप मैं आपको देना चाहता हूँ, अगर आपके गाने की पिच काफ़ी हाई है तो कोशिश करें कि थोड़ा माइक को दूर रखें, ज़्यादा दूर ना रखें, थोड़ा दूर रखें कि आपकी जो रिकॉर्डिंग है वो डिस्टॉर्ट ना कर जाए। और अगर आपके गाने की पिच लो है तो आप पास आ सकते हो। तो बाकी एक्सपीरियंस के साथ आपको समझ आएगा कि कितना डिस्टेंस मुझे रखना चाहिए और कितना डिस्टेंस नहीं रखना चाहिए। तो बेसिक मैंने आपको बता दिया है कि अगर आपके गाने की पिच हाई है तो थोड़ा पीछे हो जाएं, अगर लो है तो थोड़ा आगे चले जाएं। ऐसा नहीं कि पिच हाई है और आप पास चले जाओ तो उसका कोई सेंस नहीं बनता। तो एक और कॉमन सवाल जो लोग मुझसे अक्सर पूछते हैं कि कितने डीबी पे रिकॉर्ड करना चाहिए। ये हर एक इंजीनियर का अलग-अलग स्टाइल है और अलग-अलग सारे लोग रिकॉर्ड करते हैं। और मैं जैसे रिकॉर्ड करता हूँ, मेरी रिकॉर्डिंग की जो हायर वैल्यू है वो माइनस एट से ऊपर नहीं जाती और लोअर वैल्यू है वो माइनस फोर्टीन से नीचे नहीं जाती। आप भी ऐसे रिकॉर्ड कर सकते हो या फिर अपना स्टाइल ढूंढो। माइनस एटीन तक भी लोग रिकॉर्ड करते हैं और माइनस टेन तक भी करते हैं। आप देखो, मेन थिंग कि आपको हेडरूम चाहिए काम करने के लिए, आप इनफ हेडरूम बना के रखो। ऐसा नहीं है कि फुल खुला हुआ है ग्राफ और आपके पास हेडरूम है नहीं काम करने के लिए और सैचुरेट किया और वोकल चली गई ग्राफ से बाहर। तो सबसे बड़ी ध्यान रखने की जो चीज़ है वो है कि आपको काम करने के लिए हेडरूम चाहिए और आप इनफ हेडरूम रखो गाने के स्केल के अकॉर्डिंग कि गाने की पिच हाई है गेन कम रखो और गाने की पिच लो है तो गेन थोड़ा सा आप बढ़ा सकते हो। और अगर आपके पास एक अच्छा माइक नहीं है, तीन चार हज़ार या पाँच हज़ार का माइक आपके पास है और Audio Interface भी इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप एक प्रोफेशनल स्टूडियो में जाएं और वहां अपनी वोकल्स को रिकॉर्ड करें। वो ज़्यादा एक्सपेंसिव होता नहीं है। हमारे यहाँ चंडीगढ़ में सात सौ आठ सौ रुपये पर आवर की वो लेते हैं। तो आप अपनी लोकेशन के अकॉर्डिंग चेक करो कि क्या चार्ज करते हैं।
मैं सारे बिगिनर्स को सजेस्ट करूँगा कि स्टार्टिंग में अपनी जो वोकल्स हैं वो प्रोफेशनल स्टूडियोज़ में जाके रिकॉर्ड करें। वहाँ जाके आपको सीखने को मिलेगा, आपको पता चलेगा कि उन्होंने कितना गेन रखा है, कितने डिस्टेंस पे आपको खड़ा किया है और कितना ग्राफ बन रहा है, आ, सब आपको दिखेगा और आपको सीखने को मिलेगा। और घर आके प्रैक्टिस करो और आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे एक प्रोफेशनल वे में हम वोकल्स को रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो उसके बाद मैं आपको अपनी रिकॉर्डिंग का एक ग्राफ दिखाता हूँ और उसकी लाउडनेस मैं आपको बताता हूँ मैं कितनी रखता हूँ। तो ये हमारी वोकल्स हैं, हमने लास्ट ट्यूटोरियल इसी वोकल पे बनाया था और आपकी जो वोकल्स का ग्राफ है वो कुछ ऐसा दिखना चाहिए। आ, ये एक प्रोफेशनल वे नहीं है बताने का, लेकिन फिर भी आपको एक आइडिया हो जाएगा कि कहाँ तक मुझे अपनी वोकल का ग्राफ है वो रखना है। अगर आपकी रिकॉर्डिंग के बाद आपका जो ग्राफ है वो कुछ ऐसा बन रहा है तो आप गलत रिकॉर्ड कर रहे हो, और अगर आपकी रिकॉर्डिंग के बाद आपका ग्राफ कुछ ऐसा बन रहा है तो फिर भी आप गलत रिकॉर्ड कर रहे हो। तो ना ज़्यादा लाउड रिकॉर्ड करना है और ना ही ज़्यादा कम रिकॉर्ड करना है, मीडियम सा रिकॉर्ड करना है कि हेडरूम हमें मिल जाए काम करने के लिए। तो आप पॉइंटर पे ध्यान दो और देखो कि लाउडनेस कहाँ तक रहती है।
ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਜਦੋਂ ਅੱਖਾਂ ਮੂਹਰੇ ਆਈ ਸੀ, ਸੱਚ ਆਖਾਂ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹਿਲਾਈ ਸੀ। ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਜਦੋਂ ਅੱਖਾਂ ਮੂਹਰੇ ਆਈ ਸੀ, ਸੱਚ ਆਖਾਂ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹਿਲਾਈ ਸੀ। ਤੇਰਾ ਹੱਸ ਕੇ ਬੁਲਾਉਣਾ ਥੋੜਾ ਥੋੜਾ ਸ਼ਰਮਾ।
तो आपने देखा कि जो हाईएस्ट मेरी पीक है वो माइनस एट या सेवन पॉइंट नाइन तक रहती है, उससे ऊपर नहीं जाती, और जो लोएस्ट है वो माइनस फोर्टीन या फिफ्टीन के नीचे नहीं जाती। तो आप भी ऐसा बिल्कुल रिकॉर्ड कर सकते हो, आपको बहुत अच्छी आउटपुट मिलेगी। और अगर आप मिक्स के लिए बाहर गाना भेज रहे हो तो आपको कोई भी इंजीनियर नहीं कहेगा कि आपकी वोकल ढंग से रिकॉर्ड नहीं हुई है। तो मुझे लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे आप घर पे ही एक प्रोफेशनल वे में वोकल्स को रिकॉर्ड कर सकते हो। और इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब टू my channel, और मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। Peace out.